हलो माइ बीटिफुल मेकपॉलिक्स वेलकम बैक तो माइ चानल और आज का वीडियो में बताने वाली हूँ कि आप अपने ब्राउस को कैसे आसानी से घर में ग्रूम कर सकते हैं प्रॉपर शेप दे सकते हैं मैं युजुली अपने आइब्राउस के बाल प्लक नहीं करती लेक सब्सक्राइब को भी हिट कर दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो से बेखा बरना रहें तो विदाउट फॉदर दू कर लिया है और दूसरा बाकी है तो आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं कि जो वेल गुरूम है वो कितना प्यारा लग रहा है और जो दूसरा बा प्रवला बैलेट मर ने पिछली वीडियो में भी बताया था इसमें काफी सारे शीट मिल जाएंगे आपको जैसे अगर आप प्रोफेशनल है तो आपको लाइट से लेके डाक शीट सारे मिल जाएंगे और उसमें ब्राव वैक्स और एक हाईलाइटर भी है और साथ में ब् दे रही हूं एक अच्छा सा कंसीलर मेरा फेवरेट है यह मैक का कंसीलर और उसके साथ मैं ले लूँगी एक कंसील आप ब्रश अपने आइब्रोस के लिए तो यह है स्पूली जिसकी मदद से मैं अपने ब्राव के हैर है उसको थोड़ा सा डारेक्शन ले लूँगी कॉम आगी के ब्राव को अपने अपफर डारेक्शन में और जो बाकी के जो हैसे वो जिस डारेक्शन में जा रहे हैं उनको उस डारेक्शन में कॉम करना है अपको इसा भी स्पूली ले सकते हैं तो यह मैं इसको अच्छे से लाइन कर रही हूं अगर आपको लगे कि आपके बा बाल एक्स्ट्रा होते हैं मैं यूज्वली नहीं कट करती हैं अब मैं यह स्लांटेड एंगल ब्रश यह एंगल ब्रश काफी हलफुल रहेगा आपको चोटी-चोटी है स्ट्रोक्स बनाने में मैं यहां पर ले रहे हूं एक ब्लाक कलर का जो इसमें आइब्रो पावडर था और उसी सी मैं इसको थोड़ा सा अएपने आइब्रो को मैप कर रहे हूं हलकी-एख्यष ट्रोक्स में ताकि ऐसा ना लगे कि आपने रॉ किया हुआ है कुछ लाइन बर ऐसा लगे कि नैचरल आपके बाल है तो हलकी-खेज़च्रोक्स में बिल्कुल जैसे अपने ब्राउ जो आगे के बाल है बिलकुल मैं जैसे स्ट्रेट बाल है तो बिलकुल उनको स्ट्रेट ही ऐसे इस ब्रश से मैं इस apple हेर, सो और जो नीचे का है मैं जिस तरह से आपको पहले बता था मैं बस उसको मैप कर दूंगे अब सारे जो ब्राव हैर है उनको उसी शीट से सब को ब्लेंड कर देंगे आसानी से ब्लेंड हो जाएगा अगर आपका ब्राव प्रोडक्ट अच्छा वाला है तो कोई मुश्किल नहीं रहेगी और अब मैं ले रही हूँ ये कंसीलर और मेरे जो ब्रश यूज क्या है वो व पहले उसको ब्लेक कलर के ब्राव प्रोडक्ट के साथ मैप किया था बिल्कुल उसके नीचे कंसीलर से हम उसको काव आउट करेंगे तो जैसे अब देख सकते कितनी सफाई आ गई है और ब्राव किता क्लियर लग रहा है जबके मैंने कोई ब्राव हैर प्लक नहीं किये उसक 500 फिरम ब्लेंट करन न बूलें कियो कि आगर ब्लेंट करना भूल जाएंगे तो बिल्कुल पैची लगेगा तो मेंक शूर कि आप पेशिर को अच्छी से ब्लेंट कर दीजिगा अपने रेस्ट आफ्ट दो सकिन के साथ चाहिए अब कैस्था अपने एसको ब्लेंड किया हो बिल्कुल मैश लगे जैसे अभी लग रहे हैं मेरे अगर आपको लगे कि जैसे दोनों इवन नहीं लग रहे तो मिक्ष्वर कि आप दोनों को इवन आउट कर लीजिए जैसे मुझे यहां पर नहीं ऐसे लग रहा था कि वह बीच में स्पेस है तो मैं फिर से वही एंगल ब्रश लेकर फिर थोड़ा सा और उस पर मेरा ब्लैक कलर का ब्राव पाउडर लेकर मैं इसको अच्छे से वैसे ग्रूम कर रहे हूं ताकि मेरे दोनों ब्राव मुझे सेम लगे अब मैं ब्राव वैक्स जो उसमें अवेलिबल था नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं तो मैं ब्राव वैक्स अपने ब्राव पर लगा के यह पूली से मैं उसको सेट कर रही हूं ताकि मेरा जो आईब्रो बना हुआ है वह मैं सब ना हो जाए और अच्छा सा ऐसे ही रहे जब तक मैं उसको रिमूव ना करूं तो आपने भी अपने ब्राव पर वैक्स लगा रहा है नहीं है तो छोड़ दीजिए कोई मसला नहीं है अगर आपके पास आईब्राव के पॉमेज या आईब्रो पावडर नहीं है तो आप कोई सा भी डाक कलर का आईशेडो ग्रे हो या फिर डाक ब्राव तो आप आराम से यूज़ कर सकते हैं फिर अपने ब्राव को एंहांस करने के लिए अप हाइलाइटर लेकर अपने ब्राव बोन पर लगा देंगे तो वो और क्लीन और और अच्छा दिखेगा तो बस आज के लिए इतना ही था मेक्शर के कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों ब्राव बिल्कुल सेम और अच्छे से ग्रूम हो गए है और एक बात बताते चलो कि मैं अपने आइब्रोज नहीं बनाती मैं बस इसी तरह से ग्रूम करती हूँ और कंसीलर से ही जो एक्स्ट्रा हैर है मैं उरको हाइड करती हूँ तो आ